हेलो एवरीवन, आज का जो मेरा सेशन है वो मार्च मंथ प्रिपरेशन प्लान को लेकर है, न्यू बैच को लेकर है और जो नए स्टूडेंट जुड़ रहे हैं उनको क्या करना चाहिए उसको लेकर है। सबसे पहले एक चीज समझिए, अभी आईटी मार्केट में बहुत अच्छा बूम है, यानी इस समय अगर आपने एक अच्छे कॉलेज से बी कंप्यूटर साइंस का कोर्स किया हुआ है, बीटेक किया हुआ है, या आप एमसीए अच्छे कॉलेज से कर रहे हैं तो एक बेस्ट जॉब अपॉर्चुनिटी है। और इन टर्म ऑफ एनआईटी की बात करें तो एनआईटी प्लेसमेंट बहुत अच्छे हैं और प्लेसमेंट का लेवल भी देखें हम तो थर्टी फोर्टी लैक्स तक जा रहा है। और ऑन एन एवरेज प्लेसमेंट किसी भी एनआईटी की बात करें तो 10 से 15 लाख का। और इसके अलावा जो टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटी है लाइक DU हुआ, BHU हुआ, JNU हुआ, जहां पे प्लेसमेंट कम होते थे वहां पर भी इस बार टॉप प्लेसमेंट हो रहे हैं। इनफैक्ट BHU में एमसीए में बहुत अच्छे प्लेसमेंट होने लगे हैं। बीटेक वालों बच्चों के साथ उनके लिए कैंपस ओपन कर दिया है क्योंकि मार्केट रिक्वायरमेंट बहुत है। आपने देखा होगा कि कोविड के बाद एक सबसे बड़ा जो चेंज हुआ है वो सबसे बड़ा चेंज इस बात का है कि आईटी प्रोफेशनल की रिक्वायरमेंट बहुत बढ़ गई, क्योंकि अब दो एंड पे वर्क होने लगा, एक पूरा ऑनलाइन और एक पूरा ऑफलाइन। जैसे हम क्लासेस की भी बात करें तो अब ऑनलाइन क्लासेस के साथ साथ ऑफलाइन क्लासेस, ऑफलाइन क्लासेस तो पहले भी थी पर ऑफलाइन के पैरेलल ऑनलाइन भी क्लासेस हो गई। IMPETUS GURUKUL भी ऑनलाइन ऑफलाइन क्लासेस दोनों कंटिन्यू रन कर रहा है। यानी इसलिए जब एक पैरेलल मार्केट स्टार्ट होता है तो रिक्वायरमेंट बढ़ती है। तो इस समय हाईएस्ट रिक्वायरमेंट है आईटी प्रोफेशनल की। तो बिना किसी कंफ्यूजन के अगर आप ग्रेजुएट स्टूडेंट हैं और अभी तक भी आपको कंफ्यूजन है NIMCET को लेके, एमसीए को लेके, तो मैं कहूंगा इससे अच्छी फील्ड नहीं हो सकती। अगर आप बीएससी, बीएससी कंप्यूटर मैथ्स या बीएससी कंप्यूटर साइंस या बीसीए या बीएससी आईटी इस तरह के कोई भी कोर्स कर रहे हैं तो इसका मतलब है आप एमसीए एक अच्छा एंट्रेंस ऑप्शन हो सकता है। तो मेरा आज का सेशन का दो पर्पज है, एक तो न्यू बैच को लेके, प्रिपरेशन को लेके क्या प्लान आपका होना चाहिए। तो अगर हम सबसे पहले बात करें तो जैसे ही हमारे दिमाग में एमसीए का वर्ड आता है, अगर आप बीसीए हैं या बीएससी हैं या बीएससी आईटी हैं, बेसिकली अगर आपका ग्रेजुएशन लेवल पे वन ईयर मैथ्स है, वन ईयर मैथ्स है या वन सेमेस्टर मैथ्स है, ओके, या इलेवेंथ ट्वेल्थ में मैथ्स है, तो आप एमसीए एलिजिबल हैं। अब जैसे ही एमसीए की बात आती है तो सबसे पहले दिमाग में आना चाहिए, मैंने बोला ना अभी इस समय प्राइवेट, अच्छे प्राइवेट कॉलेज से भी अच्छे प्लेसमेंट हो रहे हैं, तो आप टॉप यूनिवर्सिटी या टॉप लेवल के कॉलेज की बात करेंगे तो बहुत अच्छे प्लेसमेंट मिलेंगे। तो जैसे ही ये वर्ड आता है, ये बात मैं नए स्टूडेंट के लिए बता रहा हूं, पुराने स्टूडेंट को सब पता है, और पुराने स्टूडेंट को मैं एक चीज बोलूंगा कि इस मंथ का मैं प्रिपरेशन प्लान भी बताऊंगा। इसके अलावा फिफ्टींथ ऑफ मार्च से एक न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है, आई बैच, जो 23 के लिए है, 22 23 के लिए। इसमें स्टार्टिंग में लगभग 6 क्लासेस इन अ वीक होंगी, जो बढ़ के 12-13 क्लासेस तक पहुंच जाएंगी। वीकली टेस्ट होगा और ये बैच न्यू बैच है। और आप सोच लीजिए अगर आई बैच है तो इसका मतलब है A B C D E F G H के बाद आई बैच हो रहा है, यानी बच्चे इतने पहले से पढ़ना चालू कर देते हैं। कई बच्चे जब मुझसे पूछते हैं सर इसके बाद भी होगा, तो मैं बोलता हूं हर मंथ होगा, पर अगर आप मुझसे आज बात कर रहे हो तो मत करो डिले, क्योंकि आप कहीं ना कहीं एक मंथ और पीछे हो जाओगे, एक मंथ बात करोगे तो और पीछे हो जाओगे। याद रखिए जितना पहले ज्वाइन करते हैं उतना हमें इस चीज का बेनिफिट मिलता है कि हमारा सेल्फ स्टडी टाइम बढ़ जाता है, प्रैक्टिस टाइम बढ़ जाता है, टेस्टिंग टाइम बढ़ जाता है। और IMPETUS GURUKUL का बैच मतलब हो गया आप ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों कर सकते हैं, जैसा मैंने बोला अगर क्लासरूम करना है। और इसमें कंप्लीट क्लासेस के साथ, कंप्लीट Study Material के साथ वीकली टेस्टिंग भी होगी, यानी अगर आपने एक बार ज्वाइन कर लिया तो भटकना नहीं है। सेल्फ स्टडी वाले बच्चे जो हैं उनको मैं प्रिपरेशन प्लान बताऊंगा, पर अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो मैं एक सजेशन जरूर दूंगा, टेस्टिंग जरूर ज्वाइन करिए, क्योंकि IMPETUS GURUKUL की टेस्टिंग के थ्रू आप उस ऑर्डर में ही पढ़ेंगे जिस ऑर्डर में क्लासेस में शेड्यूल चल रहा है। तो उससे यह होगा कि आप भटकेंगे नहीं। और उन दोनों के बाद भी आप अगर अपने लेवल पे कर रहे हैं तो क्या मिस्टेक ना करें वो बताऊंगा। तो पहले मैं बात करता हूं नए स्टूडेंट के लिए। तो जैसे ही हम बात करते हैं NIMCET की, तो NIMCET के थ्रू आपको एनआईटीज मिल जाएंगे। इसके अलावा Hyderabad university, HBTU, IPU university मिलेंगे। इसके अलावा इस बार सेंट्रल यूनिवर्सिटी का कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होगा, पिछले साल भी हुआ था। इसमें बहुत सारी अच्छी यूनिवर्सिटी जुड़ने के चांस हैं, ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बाद और पता चलेगा। तो DU हुआ, JNU हुआ, BHU हुआ, है ना, जामिया हुआ, ऐसे कई सारी यूनिवर्सिटीज इसमें जुड़ने के हाईएस्ट चांस है। जब ये आ जाएगा फाइनली कि कौन-कौन सी ऐड हुई है वो मैं आपको बताऊंगा, इसका एंट्रेंस टेस्ट कैसे होगा ये बताऊंगा। क्योंकि इस समय डिमांड बहुत ज्यादा है तो मैं कहूंगा कि आप अगर ग्रेजुएट हैं, बीएससी या बीसीए वाले बच्चे, तो बेस्ट ऑप्शन है। बीबीआईटी वाले भी अब एलिजिबल हो गए, तो ऐसे बीकॉम वाले बच्चे जरूर है कि यहां पर NIMCET नहीं दे सकते, पर वो सीयूसीईटी दे सकते हैं अगर उनका इलेवेंथ ट्वेल्थ में मैथ्स है। तो आप लोग समय रहते हुए स्टार्ट करिए। बेसिक बात करूं सिलेबस की, तो सिलेबस का मतलब एक छोटी सी चीज याद रखिएगा कि इलेवेंथ ट्वेल्थ की मैथ्स, बेसिक लेवल पे कंप्यूटर फंडामेंटल और बेसिक इंग्लिश या कहीं भी जगह पे क्यूएलआर आपको मिलेगा। तो वो बच्चे जो न्यू हैं उनको कहां से स्टार्ट करना है, बाकी जो ओल्ड स्टूडेंट हैं उनको मैं बता देता हूं कि मार्च मंथ में जो मैंने बताया था प्रिपरेशन प्लान, आप उसी को कंटिन्यू करिएगा बेटा पिछले मंथ के साथ। तो सबसे पहले न्यू स्टूडेंट को बोलूंगा मैं, आप स्टार्ट एल्जेब्रा से ही करिए, और एल्जेब्रा में भी नंबर वन टॉपिक बेटा लॉगरिथम लीजिएगा, नंबर टू पे लीजिएगा quadratic equation and inequation, number three पे लीजिएगा प्रोग्रेशन, नंबर फोर पे लीजिएगा बाइनोमियल, नंबर फाइव पे लीजिएगा डिटर्मिनेंट, नंबर सिक्स पे लीजिएगा मैट्राइसेस, फिर लीजिएगा सेवन्थ पे परमुटेशन एंड सेट, एट पे लीजिए पी एंड सी और नाइन पे लीजिए प्रोबेबिलिटी। इस सबको करने में लगभग आपको दो से ढाई महीने लग सकते हैं, लगने दीजिए। एक टॉपिक को एटलीस्ट जैसे लॉगरिथमिक को लगभग थ्री टू फाइव डेज दीजिए। क्वाड्रेटिक इक्वेशन इन इक्वेशन कर रहे हैं तो सेवन टू टेन डेज दीजिए। प्रोग्रेशन कर रहे हैं तो लगभग लगभग सेवन टू टेन डेज दीजिए। कॉम्प्लेक्स का बेसिक बीच में कर पाओ तो अच्छा, बिल्कुल बेसिक करना, बहुत एडवांस नहीं करना है, थ्री डेज। बाइनोमियल थ्योरम लगभग सेवन डेज। मैट्राइसेस और डिटर्मिनेंट को लगभग आप दोनों मिला के दस दिन, फिर ये थ्री डेज, फिर ये फोर डेज। और जो ओल्ड स्टूडेंट हैं जो ऑलरेडी मेरे शेड्यूल को फॉलो कर रहे हैं उनको मैं बता दूं कि मार्च मंथ में आपको परमुटेशन कॉम्बिनेशन तीन टॉपिक पढ़ने हैं, सेट, पी एंड सी, पहले ये कंप्लीट करिए, अगर ये हो जाए तो प्रोबेबिलिटी भी स्टार्ट करिए। यानी आप इन तीन चीजों को करेंगे तो आपको फायदा होगा। याद रखिए सिलेबस ये अगर ये कंप्लीट हो चुका है, जिन बच्चों का अलजेब्रा कंप्लीट हो गया है, क्योंकि मेरे साथ जुड़े हुए बच्चे अलग अलग समय के होते हैं, जिनका अलजेब्रा कंप्लीट हो गया है वो ट्रिग्नोमेट्री पे मूव करें, जिनका ट्रिग्नोमेट्री कंप्लीट हो चुका है वो कैलकुलस पे मूव करें, जिनका कैलकुलस कंप्लीट हो चुका है वो ही टू डी पे आए, टू डी के बाद ही वेक्टर और स्टेटिस्टिक्स को लें। अब बात करते हैं कंप्यूटर की, तो कंप्यूटर में ये तीन पोर्शन है। मैं हर बार ये सेशन नए और पुराने स्टूडेंट को कॉम्बिनेशन के साथ लेता हूं, logic function, numbers representation, Boolean algebra and number system. इस तरह से आप क्वांट के ये टॉपिक्स दिए हैं, इनको लेके कवर कर सकते हैं, राइट। अब मैं बात करता हूं, ये रीजनिंग के टॉपिक्स हैं बेटा, ये नाइन टेंथ के कुछ बेसिक टॉपिक्स हैं जिनको अगर आपकी मैथ्स वीक है तो नाइन टेंथ से लीजिएगा। अब मैं बात करता हूं कि आप नए बैच को कैसे ज्वाइन करेंगे। तो नए बैच के लिए ज्वाइन करने का तरीका यह है कि सबसे पहले आप impetus gurukul की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक, लिंक है live dot impetus gurukul dot com. Okay, जैसे ही आप जाएंगे तो यहां पर कोर्स लिस्ट पे क्लिक करिएगा। 22, अगर आप 22 वाले हैं तो आपको फास्टेक ज्वाइन करना है जो अभी स्टार्ट हुआ है। 23 वाले हैं तो आप 23 को क्लिक करिए, 24 वाले हैं तो 24 को। 24 का जो डी बैच है उसको ज्वाइन करना है, पर 23 वाले बच्चों के लिए ये आई बैच है जो कि 15 तारीख से स्टार्ट हो रहा है। जैसे इसको क्लिक करेंगे बैच खुल जाएगा। आप इसको वन टाइम में भी ले सकते हैं या फिर ईएमआई ऑप्शन भी है, एक पेन टाइप कोर्स भी होता है जिसमें कंप्लीट रिकॉर्डेड है, कुछ बच्चे कॉम्बिनेशन के साथ लेते हैं। तो आप इस तरह से इस कोर्स को ले सकते हैं। यहाँ पर आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। जैसे मैं पुराने बैच की बात करूं फॉर एग्जाम्पल कि आप इसके पिछले बैच की, तो क्या-क्या चीजें आपको देखनी चाहिए वो समझिए। आई की जगह सॉरी आई की जगह अगर मैं एच बैच की बात करूं तो देखिए इसमें आपको वीडियो, टेस्ट, Study Material, यहाँ पर देखेंगे आप पास क्लासेस तो देखो पिछले महीने स्टार्ट हुई थी, 26 क्लास हो चुकी हैं। अपकमिंग क्लास मतलब आने वाली क्लास, ऑनगोइंग और ये डेमो। इस तरह से आपको यहाँ पर पूरा Study Material, Test papers देखेंगे तो यहाँ Test paper सब कुछ यहाँ पर आपको मिलेगा। यानी इस कोर्स के बाद बिल्कुल भी यहाँ वहां नहीं भटकना होगा, ये बात आप लोग ध्यान रखिए। तो अभी आप लोगों को जो बैच ज्वाइन करना है इज कॉल्ड आई बैच। तो अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, पर देखिए सेल्फ स्टडी से बैच ज्वाइन करने का फॉर्मूला मेरा बिल्कुल क्लियर है, कंसिस्टेंसी और रेगुलरिटी नहीं आ रही, टाइम वेस्ट मत करो। क्योंकि मैं देखता हूं अभी 22 में जैसे हमने फास्टेक स्टार्ट किया, बहुत सारे वो बच्चे हैं जो सेल्फ स्टडी कर रहे थे पर कमिटमेंट नहीं था, कुछ भी सिलेबस प्रॉपरली कवर नहीं हुआ। रेगुलर क्लासेस का फायदा ये होता है कि फिर हमारे को पता होता है हर दिन क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है और कैसे पढ़ना है। क्योंकि एक और चीज होती है, ये तो पढ़ना हुआ, फिर क्वेश्चन पेपर कैसे देना है, उसकी टेक्निक क्या है। अगर आप में हाईली डिसिप्लिन है तो मैं बोलूंगा कोई दिक्कत नहीं है, आप अगर हाईली डिसिप्लिन के साथ पढ़ रहे हैं तो आप केवल 23, 24 की टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे यहां जाएंगे तो अब आपको टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी। टेस्ट सीरीज में भी आप बी करिएगा, ये टेस्ट सीरीज बहुत पुरानी हो चुकी है, तो आपको यहाँ पर टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी। तो आपको बस ये देखना है कि मैं रेगुलर 6 घंटे पढ़ाई कर रहा हूं कि नहीं। अगर आप 6 से 8 घंटे पढ़ रहे हैं तो आप टेस्ट सीरीज के थ्रू अपना असेसमेंट करते रहे और पढ़ाई भी वैसी ही करिए जिस ऑर्डर में मैं बताऊं। पर अगर पढ़ाई नहीं हो रही है, बिल्कुल टाइम वेस्ट मत करो, इधर उधर मत भटको। जो कुछ आपको यहाँ मिलेगा वो कंपेयर ही नहीं कर सकते किसी और से, इसलिए बिल्कुल बेफिक्र होकर ज्वाइन करो। अगर आप क्लासरूम ज्वाइन, वो सॉरी ऑनलाइन ज्वाइन करते हैं, घर पे रह के करिए, ये कितना अच्छा ऑप्शन है। केवल अगर आपकी घर पे पढ़ाई ना हो पाए, कई बच्चे घर पे ऑनलाइन कोर्स लेके भी कभी-कभी नहीं पढ़ पाते या सेल्फ डिसिप्लिन मेंटेन नहीं होता या घर में डिस्टर्बेंस होता है छोटा, देन आप स्विच करके ऑफलाइन में भी आ सकते हैं। उस केस में आपको इम्पीटस में बात करनी होगी, वो आपको बता देंगे उसका क्या प्रोसीजर है। तो ध्यान रखिएगा। एक बार लास्ट सेशन एंड करने से पहले फिर बता दूं कि फिफ्टींथ ऑफ, फिफ्टींथ ऑफ मार्च से नया बैच होगा, जिसमें मॉर्निंग और इवनिंग क्लासेस होंगी और संडे को टेस्ट होगा। आप लोग अगर आपके सेमेस्टर्स वगैरह खत्म हो गए हैं तो 22, 23 वालों को बोलूंगा बिल्कुल टाइम वेस्ट मत करिए और धीरे धीरे देखिए टाइम कम होता जा रहा है। 23 का सबसे पहला बैच जो है वो लास्ट ईयर के जनवरी से स्टार्ट हुआ था। सोचिए कि एक बच्चा अपना सिलेबस का फर्स्ट राउंड कंप्लीट करके सेकंड राउंड कर रहा है। आप अभी करेंगे तो आपको उनके बराबर भी पहुंचना है और कंपटीशन दिन पे दिन बढ़ रहा है, अपेयरिंग कैंडिडेट बढ़ रहे हैं, तो ऐसे में बिल्कुल डिले ना करें। बिल्कुल अपने आप से पूछ लें कि आप कहां स्टैंड कर रहे हैं और कहां तक आपको जाना है। तो इसी के साथ मैं सेशन एंड करता हूं। Thank you and all the best, take care of yourself.